डेवलपमेंट, लेकिन क्या development at the cost of nature होना चाहिए? डोडा, किश्तवाड़, रजौरी, पुंछ के इलाके, पहाड़ी इलाके, वो इलाके जहाँ का इकोसिस्टम बहुत फ्रेजाइल है, वो पहाड़ी इलाके जिनके आसपास घने जंगल बसते हैं, इन इलाकों को भी ज़रूरत है विकास की, डेवलपमेंट की। इन इलाकों की ज़रूरत है, डिमांड है सड़कें। इन इलाकों की ज़रूरत है मोबाइल कनेक्टिविटी। इन इलाकों को भी एक अच्छा अस्पताल, अच्छी यूनिवर्सिटीज़, अच्छे कॉलेजेस चाहिए। इन इलाकों को भी ज़रूरत है कि यहाँ पर भी Tourism को प्रमोट किया जाए। लेकिन बदकिस्मती इन इलाकों की ये है कि जिस तरीके के टोपोग्राफी इन इलाकों की है, इस टोपोग्राफी पर सड़क तो जब बन जाती है, सड़क बनने के बाद लैंडस्लाइड्स वहाँ पर होती हैं, सड़क बनने के बाद वो सड़क ज़्यादा देर तक पक्की नहीं रहती और सड़क बनने के बाद जो जंगल काटे जाते हैं और Tourism प्रमोट होने के बाद जो जंगलों की तबाही वहाँ पर होती है, अच्छी अच्छी जगहों की तबाही वहाँ पर होती है, उसका हर्जाना भरने वाला फिर कोई नहीं होता। इस पर बात करना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि मैं इस समय किश्तवाड़ में हूँ और ये वो रास्ता है जो सिंथन टॉप से नीचे किश्तवाड़ टाउन की तरफ जाता है। इस रास्ते के ऊपर पक्की सड़क बनी हुई है, बहुत खूबसूरत इलाका है, पहाड़ देखने को मिलते हैं, मेडोज़ देखने को मिलती हैं, पेड़ देखने को मिलते हैं और जितनी दूर आपकी नज़र पड़ती है उतनी दूर आपको हरियाली देखने को मिलती है। लेकिन ऐसा मुमकिन केवल इसलिए हो पाया है क्योंकि अभी तक इस इलाके को Tourism पोटेंशियल के हिसाब से प्रमोट उतना नहीं किया गया जितना इस इलाके का पोटेंशियल है, जितना टूरिस्ट अट्रैक्ट कर सकता है। जब लोग किसी भी जगह पर आना शुरू हो जाएंगे, यहाँ पर भी छोटे छोटे खोखों की जगह, टेंट की जगह कैफ़ेज़ खुल जाएंगे, रेस्टोरेंट बन जाएंगे, उसके बाद इस इलाके की शक्ल ही अलग सी दिखेगी। दूसरी बात ये कि सड़क तो यहाँ पर बन गई है, लेकिन इस सड़क में भी कई ऐसे पैचेस हैं जहाँ पर आप जब सड़क की हालत देखेंगे आपको लगेगा कि ये सड़क पक्की कहीं से नज़र नहीं आती। ये चीज़ें मुमकिन क्यों हो पाती हैं? इसीलिए क्योंकि जब आप कोई ऑडिट रिपोर्ट उठाकर देखें, जब आप Jammu Kashmir में किस तरीके से डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स कैरी आउट किए गए हैं उसमें इन्वेस्टिगेट करके देखें, तो कई सारी ऐसी एग्जांपल्स देखने को मिलती हैं कि सड़क बनाई गई है, डीपीआर जो है वो दफ्तर में बैठे बैठे बना है, जियोलॉजिकल सर्वे कभी हुआ ही नहीं। जब हम जियोलॉजिस्ट से बात करते हैं, उनसे समझने की कोशिश करते हैं कि चाहे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रोजेक्ट्स हों, मेजर प्रोजेक्ट्स हों, नेशनल हाईवे के प्रोजेक्ट्स हों, आम सड़कों के प्रोजेक्ट्स हों, इन पहाड़ी इलाकों पर सड़कों की ऐसी हालत आखिर क्यों हो जाती है, तो वो ये जवाब देते हैं कि जियोलॉजिकल सर्वे जिस तरीके से इन इलाकों में होना चाहिए नहीं हो पाता। कई बार दिखाया ये जाता है पेपर पर कि पाँच सात जियोलॉजिस्ट से कंसल्ट किया गया है, उनके साइन भी उसके ऊपर होते हैं, लेकिन क्या वो सर्वे एक्चुअल में हुआ होता है, किसी को नहीं मालूम। दूसरी बात ये कि Jammu Kashmir में जितना फॉरेस्ट का एरिया है, फॉरेस्ट के एरिया के कंजर्वेशन को लेकर बातें तो बड़ी-बड़ी होती हैं, लेकिन डेवलपमेंट के नाम पर अक्सर एनवायरनमेंट को, इकोलॉजी को पीछे छोड़ दिया जाता है। आपको किसी भी एक जगह पर इंडस्ट्री इस्टेब्लिश करनी है, आप नहीं देखते कि ये एरिया कहीं फॉरेस्ट का तो नहीं है। आपको कहीं पे पार्किंग बनानी है तो आप ज़रूरी नहीं समझते कि हम वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट से पहले क्लियरेंस ले लें। आपको कोई भी डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट करते हैं, आप कहते हैं कि ये तो लोगों के हक में है, तो हम ज़रा से पेड़ काट भी देंगे, हम पहाड़ काट भी देंगे, हम इस इलाके को डिस्टर्ब कर भी देंगे, तो क्या होगा? उसका नतीजा क्या निकलता है वो आपको इन्हीं कुछ हफ्तों में देखने को मिला होगा, जहां देश के अलग-अलग एरियाज में इसी तरीके के पहाड़ी इलाकों में तेज़ बारिशें जब हुई, कितनी सारी सड़कें ढह गई, कितने सारे दृश्य आपने देखे जहां पर ब्रिजेस टूट गए, कैसे आ-, कैसे आपने नज़ारे देखे जहां पर पहाड़ों के वो दृश्य जब आप अ, सोशल मीडिया के ऊपर देखते हैं तो आप हैरान होते हैं। आप ये कहते हैं कि ये कुदरत का कहर आखिर लोगों के ऊपर पड़ा कैसे है। वो कुदरत का कहर पड़ा इसीलिए है क्योंकि जब आप इन इलाकों में जाते हैं, डेवलपमेंट के मोटिव से जाते हैं, जब आप इन इलाकों के लिए कोई भी छोटे से छोटा प्रोजेक्ट भी प्लान आउट करते हैं तो आपको हर एक चीज़ को कंसिडर करना ज़रूरी हो जाता है। वहाँ की ज्योग्राफी, वहाँ की टोपोग्राफी, वहाँ की डेमोग्राफी, वहाँ के इलाके, वहाँ की इकोलॉजी, वहाँ पर फॉरेस्ट एरिया कितना है, वहाँ की ज़रूरत क्या-क्या है और वहाँ की ज़रूरत पूरी करने के लिए बेस्ट तरीका, सस्टेनेबल तरीका कौन सा हो सकता है। ये नहीं कि आपने एक सड़क वहाँ पर बना दी जो सड़क पाँच सालों के लिए भी टिकी नहीं और उसके बाद उस सड़क की वजह से उन इलाकों की वो तबाही हुई जो तबाही पहले नहीं थी। लोगों की ज़रूरत आज सड़क ज़रूर है, लेकिन इन पहाड़ी इलाकों में आज भी जो लोग बसते हैं, क्या उनकी खबर लेने कोई आता है जब बारिशें होती हैं, क्लाउड बर्स्ट होता है, स्नोफॉल होता है और उनके घर ढह जाते हैं? क्या उनकी खबर लेने कोई मंत्री, कोई नेता पहुंचता है जो अपने ऑफिसेज में सैंक्शन कर देते हैं प्रोजेक्ट, और उसके बाद नीचे क्या वो बाबू लोग कभी इस बारे में सोचते हैं कि जो काम बाय द बुक होना चाहिए था नहीं हुआ, किसी को फेवर करने के लिए किसी और कारण से कागजों पर साइन कर दिए गए और उसके बाद फंड्स एलोकेट कर दिए गए, उसके बाद वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया, बाद में उसका नुकसान जिन लोगों को झेलना पड़ा, आज वो लोग कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं।